हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मेरे channel food moments at home में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे आंवले का मुरब्बा। ये बहुत ही लाभकारी होता है आंवले का मुरब्बा। हमारा इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है, बाल झड़ने से रोकता है, सफ़ेद होने से भी रोकता है, आपका पेट का जो डाइजेशन सिस्टम है वो भी ठीक रहता है। आप इसे पर डे एक anwla रेगुलर खा सकते हैं। तो चलो इसे देखते हैं कैसे बनाते हैं। आंवला का मुरब्बा बनाने के लिए सबसे पहले हमें फ्रेश आंवला चाहिए। ये आधे किलो से ज़्यादा आंवला ले रखा है। आजकल के जो बिल्कुल आंवले मिल रहे हैं, एकदम पके हुए आंवले मिल रहे हैं, तो ऐसे ही हमें आंवला चाहिए मुरब्बा के लिए। बिल्कुल हरे आंवला बिल्कुल यूज़ ना करें क्योंकि वो कसेलापन उसमें ज़्यादा होता है। तो उसके बाद हमने इसको ड्रेन कर दिया, अच्छे से साफ़ कर दिया है और अब हम इसको पोंछ लेंगे। आप चाहे इसे पंखे के नीचे रख लीजिए या फिर ऐसे सूखने दीजिए, या आप छत पे भी इसे धूप में सुखा सकते हैं। तो देखिए मैंने तो इसको कपड़े से साफ़ कर दिया, अच्छे से साफ़ कर दिया है और उसके बाद हम इसको बनाना शुरू करते हैं। तो हमें बिल्कुल ऐसे ही बड़े-बड़े आंवले हमें चाहिए, जैसे ये आंवले हैं बिल्कुल पके हुए, इससे बहुत अच्छा मुरब्बा बनता है। अब क्या करेंगे, एक फोक ले लेंगे और उससे आंवले को प्रिक करेंगे। तो सारे आंवलों को सेफ्टी के साथ प्रिक करना है, हाथ में ना लगे क्योंकि आंवले फिसलते हैं। और सारे आंवला हम प्रिक कर लेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। आप आंवले का मुरब्बा बना के रख लीजिए, पूरे सर्दी में काम आ जाएगा। तो आप पर डे इसे एक आंवला खा लीजिए। और आप क्या करेंगे, सबसे पहले एक बर्तन में पानी गर्म करेंगे। पानी में जैसे उबाल आने लग जाए तो सारे आंवले हम उसमें डाल देंगे और उसको आ-, मतलब आधे से ज़्यादा हमने उसको पका लेना है। ये देखिए, मतलब सेवेंटी परसेंट ही पक जाना चाहिए। तो अच्छे से आंवले हमारे पक गए हैं। और अब हम क्या करेंगे, उसी बर्तन में चीनी रखेंगे। उसी बर्तन में अब हम चीनी डालेंगे। चीनी की जो क्वांटिटी है हमने तीन कटोरी नॉर्मल जो कटोरी है उससे लिया है। और उसके बाद उसमें आंवले भी ऐड कर देंगे और थोड़ा सा इसमें हम, हम पानी डालेंगे। पानी हम इसमें ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि नहीं तो पकाने में बहुत लंबा समय लग सकता है। तो इसमें पानी हम आधा कप डालेंगे और गैस की जो फ्लेम है उसको बिल्कुल मीडियम रखेंगे और मीडियम में ही हमने इसको पकाना है। चीनी और आंवला को हम चलाते रहेंगे ताकि बर्तन पे न लगे और जले न चीनी। गैस की फ्लेम हमने कम रखी है तो इसलिए इसमें बीस से पच्चीस मिनट लग जाएंगे पकने में। और इसी तरह से चलाते रहेंगे। चाशनी की जो हमें कंसिस्टेंसी चाहिए वो हमें एक तार की चाहिए। तो बस तब तक हम इसको पकाते रहेंगे। और देखिए चाशनी की तार है, देखो एक तार का हमारी चाशनी बनके तैयार हो गई। ये देखिए परफेक्ट ऐसे ही चाशनी हमें इसके लिए चाहिए।
गैस को कर देंगे अब हम बंद। उसके बाद एक बर्तन ले लेंगे, हमें चाहिए बर्तन कांच का, तो उसमें हम इस आंवला ट्रांसफ़र कर देंगे। ढक्कन वाला हमें चाहिए। और जब इसकी चाशनी ठंडी हो जाए तब इन आंवलों के ऊपर वो चाशनी भी हम डाल देंगे और उसके बाद इसको ढक्कन बंद करके अच्छे से रख देंगे और नेक्स्ट डे इसको खाएंगे। तो इसके अंदर जो चाशनी है अच्छे से इसके अंदर आंवले के अंदर चली जाएगी। और इसको अब अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें डालेंगे हम मेन इंग्रेडिएंट डालेंगे। उसमें डालेंगे हम सबसे पहले इलायची पाउडर और एक चम्मच हम इसमें डालेंगे काला नमक। तो ये देखिए एक चम्मच इसमें काला नमक डाल दिया है। इसको चलाने के बाद अब इसको अच्छे से बंद करके ढक्कन लगा के रख देंगे। तो ये थी हमारी आज की आंवले की मुरब्बा की वीडियो। तो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। फिर मिलेंगे नई recipe के साथ।